हाई गाईज और अगर आप लोगोंने गर्मी के मौसम में आम का भट्ता नहीं खाया तो क्या खाया तो हमारे पस सबसे पहले दो आम हाजिर है यह हमारा ही पेर का है मेरे पापा जी ने इसको उतारा था तो इसको सबसे पहले हम धूलाई कर लेते हैं अच्छी तरह से ताके इसमें कुछ लगे ना रहे अच्छी तरह से धूलाई करने के बाद वीडियो को इन तक जरूर देखना बहुती मज़ा आएगा और अगर मज़ा ना आया तो पेसा सबको वापस में लगा ही अच्छी तरह से धूलाई करने के बाद इसको हम अच्छी तरह से चिल लेते हैं अपनी तरीका से तो आप लोगों भी इस तरह से आपको आम को चील लेना बहुती जल्बी चीलने के बाद तो यहाँ पर फाइनल या आम को चीलना हो गया यहाँ पर आम को हम अच्छी तरह से फिर से धोलाई कर लेते हैं धोलाई करने के बाद फिर उसके बाद चाकू या बोठी या मैसिन कुछ भी हो उससे आपको इस तरह को आम को काटना होगा अब जिस तरह से खाना पसंद करोगे उसी तरह से आपको आम को काट लेना होगा तो काटने के बाद आप पूरी तरह से कातना होने के बाद धोरा पाने से हम धोलाई कर लेते हैं धोलाई करने के बाद हम मिर्ची को काट रहे हैं आप जितना खा सकते हो मिर्ची उतना दीजिएगा हम तो ज्यादा खा नहीं सकते हैं इसलिए हम थोड़ा कम दोंगा तो काट लेते हैं मिर्ची को काटने के बाद तो यहां पर हम ने आम को अच्छी तरह से मिक्स कर ली थी यहां पर वीडियो नहीं बन पाया तो उसमें हमने कुछ सूखी मिर्ची और काची मिर्ची तो दिया ही था कुछ सूखे मिर्ची और कुछ मसाला देकर इसको मिक्स किया था, मिक्स करने के बाद देखो क्या टेस्ट लगा तो बोर है कंपलीट इतना खा सकते है सुपा है इक सीड़ अच्शे प्राइम बेस्ट ना करके अच्छी तरह से खा लेते हैं अपने जी भर के खाने के बाद आह कितना टेस्टी है आप लोग भी खा लेना जरूर पूरा है पूरा कदम कर दिया और मेरे हलत देखो और मूआ थिए गाइस फिर भी इसको छोड़ देने का मन बिल्कूल भी नहीं कर रहां कुके इसना स्वादी स्वाद तो गाया कमसे विर भी है खाने का मन कर रहा है बहुती ज्यादा यह आउटाउ लेकिन ज्या कर सकते है बेट करभ हो जाएगा तो अब ज्यादा विदहोगी गाइस आगर वीडियो को चल लगा सब्सक्राइब ठोको लाइब ठोको कमेंट कर देंगा अधर खाते रहो खर्मी के मासमया आम अधर मुटाइब बसाथ वादे से बाना वादे से खाते हो